तो आज किस वीडियो में आपको इंस्टागाम न्यू ट्रेंडिंग सोंग के साथ स्टेटस वीडियो एडिट करना सिखाने वाला हूं यह गाना अभी काफे ज्यादा ट्रेंडिंग में चल रहा है पतली कमरिया तो तेरी तो यह आपने जरूर से सुना होगा तो किस तरह के स आप भी अपने फोटो को एड़ करेंगे ऐसा स्टेटस वीडियो एडिट करेंगे तो चलिए शुरू करते हैं मैं आपको बिल्कुल कम्प्लीट स्टैबास्टब सिखाने वाला हूं अगर आप इस वीडियो को कम्प्लीट देखेंगे तभी आपको सब कुछ समझ में आ ज क्लिक करने एहां पर मैं आपको दो प्रोजेक्ट देने वाला हूं संग बीट का और सैग एफेक्ट का दोनों को क्लिकरके इंपोर्ट करें और वीडियो के डिसक्रिप्ट्ट में आपको लिंक मिल जाएगा आपको एक लिग बिलेका उससे लिए आपके समने वेबसाइड उपन हो जाएगए उसके नीचे आपको स्क्रोल करना है आपको डाउनलीट का एक बटन मिलेगा उसके लगाँ के सबसेगे प्रोजेक्ट है इसको आपको ओपन करना है जो कि इस तरीके से आपके सामने ओपन हो जाएगा आपको थोड़ा सा वीडियो को समझना होगा तब ही आपको सब कुछ बिल्कुल प्राक्टिकल समझ में आने वाला है सबसे फर्स्ट में आप रहेंगे प्लस पर क्लिक करेंगे मीडिया पर क्लिक करेंगे यहां पर आपको अपने फोटो को कम्प्लीट एड़ कर देना है जिस भी फोटो के साथ आप अपना स्टाड़स एड़ेट करना चाह लाएगी उसके बाद आपको यहां पर क्या करना है यहां पर प्लस पर क्लिक करना है यहां पर आपको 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 क्या करना है जितने भी फोटो आप यूज करने वाले हैं स्टेटस के अंदर कम से करें आपको छे से साथ फोटो का यूज करना होगा तो आपको क्या करना है उन सारे फोटो को उन सारे फोटो की जो साइज है वह बिल्कुल आपको फिक्स रख लेनी मतलब 9 इंटू 16 अंदर रख लेनी तो यहां पर आपको सबसे पहले वन सबस्क्राइब करें अपको फोटो यहां पर आजाएगा आपको सेव करें सेम इसी तरह करें आपको अलग अलग 6-7 फोटो को अपने गैलरी में स्याय उपकर लेना है उसके बार आएंगे ऑपन करेंगे संग बीट के प्रोजेक्ट को यहां से आपको आगे जाना है यहां पर आपको दो लियर मिलेगे तो जो यहां पर इमेज वन लियर है इस पर आपको क्लिक करना है उपर आपको फोल्डर पर क्लिक करके अलाइट मोसन की फोल्डर में जाना है जो फोटो अभी आपने सेव किया वो आपको यहां पर मिल जाएंगे आपको उसी फोटो को लेना है प्लस पे क्लिक करना है उसके बाद आपको इमेज तू लियर मिलें इससे अज़िए के लिए इसमें वही फोटो लेंगे और प्लस पे क्लिक कर देंगे वह फोटो यहाँ पर हमारा नीचे complete ऐड हो जाएगा ओके अब आपको क्या करना है यह जू फोटो मने आड जो इसमें आपको effect को डालना होगा तो आप यहां से बाहर आएंगी दूसरी प्रोजेक्ट को open करेंगे जोगी कुछ इस तरी के सब को मिल जाएगा यहां पर आपको सबसे उपर rectangle मिलेगे सब क्लिकर के effect पर क्लिकर के copy effect करना है बाहर आना और आपको song का बीट का जो प्रोजेक्ट है इसको open करना है और इस photo पर क्लिकना है first वाले पर और effect पर क्लिकना है यहां पर आपको थ्लाइंग पर क्लिकर के paste डिपेक्ट करते हैं इस तरही साइट लग जाएगा आपको photo पर क्लिकर की तरह को पर आपको स्ँइम करने के प्रोजटिक और आपको यहां पर फूस्ट में ऍसको आज आना है यहांपर आपिंगा को आज आ बरोबर और उसके बांगते से फ्रैक्ट आन 전 हमें शाहिए घ्रेख के open हो जाएगी बल्कुल complete तरीके से जो मैंने आपको बताया कि आपको फोटो को स्याओ कर लेना है जिनकी साइज आपको 9-16 में रखने होगी वो फोटो हमारे यहां पर काम आएंगे आपको हो फएस्ट वाली जो फालान को क्लिकरने ऍकलले स्टार पकलिकरने उपर को 9-16 साइज का फोटो आपको ले प्लस प्लिक कर देना मतलब इसी तरह को जितने भी यहां पर लियर में आड कर गी उसमें सभी में आपको इसी तरह को फोटो को चेंज कर लेना यही प्रोसस होगा आपको क्लीक करना और नीचे स्क्रोल करना और यहां पर आपको फोटो को स्लग्ड़ना है और प्लस पर क्लीक देना फोटो आड हो जागा दूसरी लियर पर क्लीक करना है कलेंट फिल्प पर लेना है नीचे स्क्रोल करना है दूसरे फोटो को आपको यहां पर लेना है और प्लस पर क्लीक करना है सभी फोटो की साइज आपको 9-11 रखनी है ताकि यहां पर आपको इफेक्ट में कोई भी दिक्कत नहीं आएगी अगर आप किसी भी फोटो की साइज को अलगर रखेंगे तो आपको दिक्कत आगे इस तक आपको सभी में फोटो को चेंज कर लेना है चेंज हो जाने के बाद उपर आपको क्लिक ना है उपर वाली पर और आपको सिंपल से यहां पर क्लिक ना है साइट बिल्कुल वहां तक बिल्कुल बरोबर ऑटमेटिक हो जाएगी ओके आपको फोटो चेंज करेंगे बाद आपका जो स्टेटस है वो कम्प्लीट बन जाएगा अगर आप अपने स्टेटस के अंदर SDR effect का यूज करना चाहते है तो आपको यहां से बाहर आना अपन करना से एक एक फेक्ट के प्रोजेक्ट को यहां पर आपको चार लाइने मिलेगी एक दो ती और च्यार ठीक है यह चारों को आपको दीख लिए ना है इन चारों को सलग्ट करना है इस तरह किससे स्टाब आ है यहां पर क्लिक किना उसके बाद उपड़ीट कि अगया रहा है और सबसे फ़स्ट में लेना बीच में को पेश्ट ने वरी बिल्कुल फाल में जाएंगी तो देखिए आपका जो काम में है